हेलो दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मेरा नाम है वरुण और हम बात कर रहे हैं सीयूईटी। तो यार सीयूईटी में Admission प्रोसेसेस अब तो हो चुकी है इस साल की। नेक्स्ट ईयर के लिए प्लानिंग हम सब कर रहे हैं। उससे पहले, नेक्स्ट ईयर के पहले जो ट्वेल्थ में है बच्चे या जो प्रिपेयर कर रहे हैं, जो यूजी में है, पीजी करना चाह रहे हैं, तो उन सभी के लिए क्या है कि हम लेके आए हैं सारे के सारे कॉलेजेस का ओवरव्यू, ताकि उस पर्टिकुलर कॉलेज में अगर आप चाह रहे हैं Admission और कोर्सेज वगैरह क्या कैसा है, Fees स्ट्रक्चर क्या है, स्कॉलरशिप्स क्या है, वहाँ का जो फाइनल Placement की क्या क्या रिकॉर्ड्स हैं, क्या फैसिलिटीज़ हैं, ये सारी जानकारी जब आपको हो जाती है तो एक बेहतर कॉलेज या यूनिवर्सिटी आप अपने लिए चुन पाते हैं। और इसीलिए कॉलेज सेगमेंट में हम यहाँ पर बात कर रहे हैं किसकी, कॉलेजेस के ओवरव्यू की। और इसके अंतर्गत हम आज बात करने वाले हैं Atma Ram Sanatan Dharma College है भैया, ये delhi university का। किसका है ये? delhi university के अंतर्गत आता है, एफिलिएशन delhi university का है। बहुत ही प्रोमिनेंट कॉलेज है, कोएड कॉलेज है, यानी को एजुकेशन होती है, बॉयज एंड गर्ल्स साथ में पढ़ते हैं। सारी की सारी जानकारी इस कॉलेज से संबंधित हम यहाँ पर आपसे डिस्कस करने वाले हैं। तो आपको क्या करना है दोस्तों, मैं भी इसको शेयर करना है और वीडियो को पूरा देखना है ताकि सारी जानकारी आपको मिल जाए। चैनल सब्सक्राइब करना तो भूलना ही नहीं है ताकि आपको सारी सीयूईटी की जानकारी इसी चैनल पर मिल पाए। तो भैया Atma Ram Sanatan Dharma College, आपको सच्चाई बताऊं तो पहले सनातन धर्म कॉलेज इसको कहा जाता था, बाद में इसका नाम Atma Ram Sanatan धर्म हुआ है, ठीक है। और सनातन धर्म जो सेवा संस्थान है उसकी कमेटी के द्वारा इस कॉलेज की स्थापना करी गई, ठीक है। चले तो स्टार्ट कर लेते हैं। यहाँ पे ये आप देख पा रहे हैं, ये कॉलेज जाएंगे तो बिल्कुल भव्य इमारत है कॉलेज की, जिसमें साफ सुथरे अक्षरों में यहाँ पर यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली से एफिलिएटेड Atma Ram Sanatan Dharma College लिखा हुआ है। अंदर का हम सारे की सारी चीज़ों को अभी डिस्कस यहाँ पे करने वाले हैं। ये देखो भाई, गार्डन हो गया यहाँ के, ये बिल्डिंग का स्ट्रक्चर है, सारी की सारी फैसिलिटीज यहाँ पर मौजूद है, हम डिस्कस करेंगे। एस्टैब्लिशमेंट की बात करें तो भाई उन्नीस सौ उनसठ में इसको स्टैब्लिश कर दिया गया था और उन्नीस सौ उनसठ से को एजुकेशन यहाँ पर प्रोवाइड की जाती है। पब्लिक यूनिवर्सिटी है, है ना, प्राइवेट नहीं है। एफिलिएशन किससे है? delhi university से है। और लोकेशन की बात करें तो रिंग रोड पर ये धौला कुआ है, है ना, वहां पर एस्टैब्लिश्ड है, साउथ कैंपस दिल्ली में, ठीक है भाई, बहुत बढ़िया। इसके अलावा वेबसाइट की बात कर लें तो ये जरूरी है क्योंकि Admission के लिए आपको इसी वेबसाइट पर जाना होगा। ए आर Atma Ram Sanatan धर्म है ना, A R S D college dot A C dot I N, ये आपकी ऑफिशियल वेबसाइट है। और भैया बारह दशमलव तीन एकड़ में फैली हुई यहाँ पर ये कॉलेज है। <clears throat> N I R F के द्वारा सातवीं रैंकिंग इसको प्रोवाइड करी गई है दो हज़ार बाईस में। और यहां पर इनका जो विजन है वो क्या है भाई, आप देखिए बारे क्वालिटी एजुकेशन और that is equitable and leads to the holistic development.
ऑल स्टेक होल्डर, जो भी स्टेक होल्डर्स हैं उनके लिए यहाँ डेवलपमेंट की बात कर रहे हैं। कनेक्टिविटीज की बात कर लें तो भाई बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है कनेक्टिविटी। क्यों? क्योंकि भाई जो बच्चे नए नए जा रहे हैं यहाँ पे तो बाहर से भी जाते हैं। मोस्टली जो delhi university के कॉलेजेस हैं वहां पर ऑल ओवर द इंडिया के बच्चे, बल्कि कई बार विदेशों के भी बच्चे पढ़ते हैं, विदेशों से आके, है ना। तो भाई यहाँ पर कनेक्टिविटी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है। हालांकि दिल्ली में कनेक्टिविटी का कहीं भी कोई इशू है नहीं, मेजर इशू, क्योंकि दिल्ली मेट्रो है और मेट्रो से यहाँ पर जो नियरेस्ट स्टेशन है वो धौला कुआं वाला नियरेस्ट स्टेशन है, वहीं पर आपका कॉलेज पड़ जाता है। रेलवे स्टेशन अगर आप जाएं तो प्रॉपर न्यू दिल्ली का है, ओल्ड दिल्ली का है, ये पास में पड़ते हैं। और एयरपोर्ट अगर देखें तो भैया इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट पड़ जाता है। तो कनेक्टिविटी में कहीं से कोई समस्या है नहीं। यहाँ पर कोर्सेज क्या क्या ऑफर किए जा रहे हैं यहाँ पर इस Atma Ram college में, तो भैया बीए ऑनर्स, बीए ऑनर्स अगर आप इकोनॉमिक्स से करना चाहते हैं तो BA honours in economics, BA honours in English, BA honours in Hindi, history, political science, BA simple programme है, बीकॉम ऑनर्स के प्रोग्राम है, बीकॉम सिंपल प्रोग्राम है, ये सारे के सारे बीए बीकॉम कोर्सेज हो गए। इसके अलावा बीएससी, <clears throat> तो BSc honours chemistry, computer science, electronics, mathematics, physics, physical science, है ना, फिजिकल साइंस या कंप्यूटर साइंस, है ना। इसके अलावा ये ऑनर्स थे, अब ये सिंपल बीए बीएससी प्रोग्राम है। बीएससी फिजिकल साइंस में आप केमिस्ट्री, फिजिकल साइंस में इलेक्ट्रॉनिक्स, अप्लाइड फिजिकल साइंस में आप ले सकते हैं केमिस्ट्री। तो ये प्रोग्राम है बीएससी के। और साथ ही साथ वो यूजी प्रोग्राम्स थे, बीए बीकॉम बीएससी। अब यहाँ पीजी प्रोग्राम जो कराए जाते हैं वो MA in Hindi, MA in English, MA political science और एमकॉम के प्रोग्राम्स कंडक्ट कराए जाते हैं, एमए एमकॉम, ठीक है। तो यूजी प्लस पीजी दोनों आपके यहाँ पर कोर्सेज ऑफर किए जाते हैं Atma Ram college में, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। साथ ही साथ अब बात करें एड ऑन कोर्सेज की, और बहुत सारे कोर्स इनने एड ऑन करे हुए हैं, जिसमें फॉरेंसिक साइंस और क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन, ये भैया आप लोग सीबीआई, सीआईडी वगैरह वो बहुत सारे प्रोग्राम्स आते हैं फॉरेंसिक फाइल साइंस करके, जिसमें भाई किसी भी क्रिमिनल के इन्वेस्टिगेशन के लिए क्या क्या फॉरेंसिक्स की जरूरत पड़ती है, क्या कैसा कुछ क्राइम हो जाए तो उसमें क्या क्या फॉरेंसिक लग रहे हैं, वो प्रोग्राम यहाँ पर एड ऑन करा गया है। साथ ही साथ डिजिटल मार्केटिंग, देखो यार भारत जो है वो डिजिटल इंडिया होता चला जा रहा है, है ना, बहुत तेजी से डिजिटल में विकास होता चला जा रहा है। तो डिजिटल मार्केटिंग ये हर किसी डिजिटल प्रमोटर को इसकी जरूरत पड़ती है, ठीक है, ये बहुत अच्छा प्रोग्राम है। फॉरेंसिक साइकोलॉजी, क्या कैसी साइकोलॉजी होती है लोगों की, साथ ही साथ यहां पर ग्राफोलॉजी, ये एक नया प्रोग्राम है। तो ये सारे के सारे कोर्सेज जो है एडिशनली इन्होंने नए एड ऑन किए हुए हैं Atma Ram college ने। डन। इसके अलावा हम बात यहां पे करेंगे, ये तो कॉलेज के कोर्सेज की बात हो गई। अब बात करते हैं Admission की प्रोसीजर की, कैसे क्या Admission होगा। तो आपको पता है सारी चीजें कि भाई अब से सीयूईटी यानी कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट हो गया है। उसमें क्या होगा, यूजी और पीजी कोर्सेज के लिए ये कोर्स कंडक्ट कर, आ, पेपर जो है, एग्जाम जो है कंडक्ट कराया जाता है और उसके स्कोर कार्ड के बेसिस पे, है ना, स्कोर कार्ड के बेसिस पे मेरिट बनती है और मेरिट में अगर आपकी अच्छी मेरिट है तो आपके कॉलेज आपको कोर्सेज प्रोवाइड करते हैं, संबंधित कॉलेज में कौन सा कॉलेज आपको मिल रहा है। तो भैया सीयूईटी के स्कोर में, इसके एंट्रेंस एग्जाम में जो DU के द्वारा यहाँ पर पहले कंडक्ट होता था, डीयूईटी भी होता था, है ना, अब सीयूईटी हो गया है। तो याद रखिएगा यहाँ पर पीजी कोर्सेज के लिए DU का एंट्रेंस टेस्ट है डीयूईटी, हालांकि वो भी सीयूईटी पीजी हो जाएगा, डोंट वरी, ठीक है। तो ये सारी की सारी Admission प्रक्रिया है जो अब 2023 के लिए स्टार्ट होगी। तो मैंने वीडियो बना के रख दी है क्या कैसा होने वाला है, वो भी एक बार आप जाके देख लीजिएगा, है ना, प्लेलिस्ट में ही पड़ी मिल जाएगा आपको। सीट मैट्रिक्स जरूरी है, कितनी क्या सीट्स हैं ताकि आपको उस हिसाब से यहाँ कॉलेज में Admission मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है। तो सीट मैट्रिक्स की बात कर ले भाई, यहाँ देखो सबसे पहली चीज तो ये है कि <clears throat> यहाँ पे सीटें बताई हुई है, ये कोर्सेस है, और ऊपर रिजर्वेशन बताया हुआ है कि कितने कितने परसेंट यहाँ पर रिजर्वेशन दिया जाएगा किस कैटेगरी को। सबसे पहले बीकॉम कोर्सेज की अगर हम बात करें तो बीकॉम कोर्सेज के लिए 193 सीट्स हैं। कितनी? 193 सीट्स हैं, जिसमें से जनरल वालों बच्चों के लिए 77 है। कितनी? जनरल कैटेगरी के बच्चों के लिए 77 सीटें हैं। बाकी 15% जो है एससी कैटेगरी के लिए यहां पर इन्होंने रिजर्वेशन रखा हुआ है, जिसके अंतर्गत इन 193 का टोटल 15% लगभग 29 सीटें हैं जो यहां पर एससी कैटेगरी के लिए है। एसटीज के लिए 7.5% का रिजर्वेशन है, जिसके अंतर्गत 14 सीटें आ जाती हैं। ओबीसीज के लिए 27% का रिजर्वेशन है, जिसके अंतर्गत बावन सीटें हो जाती हैं। ईडब्ल्यूएस के लिए 10% का है, 21 सीटें हो जाती हैं। और स्पोर्ट्स कोटा के लिए 5% रिजर्वेशन है, जिसमें 7 सीटें हो जाती हैं। ईसीए के लिए, ईसीए एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज के लिए 3 सीटें यहां पर हो जाती हैं, ठीक है। पीडब्ल्यूडी के लिए 5% का रिजर्वेशन है, जिसमें 10 सीटें। फॉरेन स्टूडेंट के लिए 10 सीटें हैं, 5% रिजर्वेशन। सीडब्ल्यू और केएम कश्मीरी माइग्रेंट वगैरह, ठीक है, ये आपके पांच पांच परसेंट के यहाँ पर क्या है रिजर्वेशन है, जिसमें दस दस सीटें अवेलेबल है। तो ये टोटल 193 सीट्स हो जाती हैं किसके लिए? बीकॉम कोर्सेज के। बीकॉम ऑनर्स कोर्स के लिए है 174 सीट्स, जिसमें जनरल के लिए 71, एससी के लिए 26, एसटी के लिए 13, 47 ओबीसी के लिए 17 है, ईडब्ल्यूएस के लिए 5 है, स्पोर्ट्स के लिए 4 है, ईसीए के लिए 9 है, पीडब्ल्यूडी के लिए फॉरेन स्टूडेंट 9 आ सकते हैं यहाँ पर, और भैया कश्मीरी माइग्रेंट और बाकी 9 9, ठीक है। बीए प्रोग्राम सिंपल प्रोग्राम 118 सीटें हैं, 45 जनरल के लिए, 18 एससी के लिए, 9 एसटी के लिए, 32 ओबीसी के लिए, 14 ईडब्ल्यूएस के लिए, स्पोर्ट्स के लिए 4 ईएस 2 6 6 6, ठीक है भैया, चाहे वो पीडब्ल्यूडी हो, फॉरेन स्टूडेंट हो, कश्मीरी माइग्रेंट हो, सभी के लिए, ठीक है, कोई दिक्कत? चलिए नेक्स्ट, <clears throat> फिर भैया बीए ऑनर्स के कोर्सेज, बीए ऑनर्स के कोर्सेज में बात करें तो बीए ऑनर्स इन इंग्लिश अगर आप करना चाह रहे हैं तो 49 सीट्स है टोटल, जिसमें से 19 सीटें किसके लिए है, जनरल के लिए, सात एससी एसटी, ये एससी यहाँ पे मैं लिख दे रहा हूँ अनरिजर्व है ना, SC STs OBCs EWS PWD, ठीक है, नहीं नहीं ये स्पोर्ट्स कोटा है। स्पोर्ट्स कोटा के बाद यहाँ पर आपके आ जाएंगे फॉरेनर्स और भी सारे, ठीक है, कश्मीरी माइग्रेंट सीट्स वही सारी की सारी है। हिंदी पे करना चाह रहे हैं तो 49 सीट्स, हिस्ट्री में 49 सीट्स, पॉलिटिकल साइंस में 96 सीट है टोटल, ठीक है, जिसके लिए इस हिसाब से सारी की सारी जनरल के लिए 38 हो गई, 14 हो गई, एससी के लिए, एससी के लिए 7 हो गई, ओबीसी के लिए 26 हो गई, ईडब्ल्यूएस के लिए 11 हो गई, ऐसी सीटें बताई हुई है। इकोनॉमिक्स में भी 90 सीट्स हैं, सेम टू सेम स्ट्रक्चर होने वाला है, ठीक है भाई, कोई दिक्कत परेशानी। तो ये सीट्स हैं आपकी किसकी, बीए ऑनर्स के कोर्सेज की। डन। आगे हम बात करेंगे बीएससी ऑनर्स के कोर्सेज। तो बीएससी ऑनर्स के साथ भी यही है, same to same BSc honours in physics आप करना चाह रहे हैं, 86 सीट्स है, ठीक है, जिसमें 35 जनरल के लिए हो जाएंगी, एससी के लिए 13, एससी के लिए 6, ओबीसी के 23, ईडब्ल्यूएस के लिए 9, ठीक है, इसके अलावा स्पोर्ट्स के लिए 4, ठीक है, फिर भैया फॉरेनर्स हो गए और ये सारे के सारे अलग अलग आपको है कश्मीरी माइग्रेंट और बाकी। केमिस्ट्री अगर आप करना चाह रहे हैं बीएससी ऑनर्स, ठीक है, 86 सीट्स है, सेम क्राइटेरिया। मैथमेटिक्स में 96 सीटें, कितनी, 96 सीटें हैं, थोड़ा सा अलग हो जाएगा यहाँ पर 38 हो जाएगा जनरल के लिए और बाकी इस प्रकार से सारा रहेगा। इलेक्ट्रॉनिक्स अगर आप बीएससी ऑनर्स इन इलेक्ट्रॉनिक्स करना चाह रहे हैं तो 39 सीट्स है, कितनी, 39 सीटें हैं, उसके हिसाब से इन्होंने रिजर्वेशन के हिसाब से सारा का सारा क्राइटेरिया यहाँ पे रखा हुआ है। कंप्यूटर साइंस के लिए 58 सीट्स है टोटल, जिसमें वही सेम क्राइटेरिया है, 24 अनरिजर्व के लिए हो जाएगा, फिर S C, S C, O B C, P W D है ना, फ्रीडम फाइटर वगैरह सारी की सारी ये सीट्स अवेलेबल है इन कोर्सेज के लिए। फिर भैया बीएससी फिजिकल साइंस की बात करें तो केमिस्ट्री 77 सीट है, ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए 77 है, कंप्यूटर साइंस के लिए 75 है, इंडस्ट्रियल केमिस्ट्री के लिए 57 है। टोटल यूजी में जो सीटें हैं, यूजी मतलब अंडर ग्रेजुएशन प्रोग्राम के लिए, तो इनकी सारी की सारी 1475 सीटें हैं टोटल। टोटल किसकी, Atma Ram Sanatan Dharma College की 1475 सीटें हैं, जिसमें जनरल के लिए 591 सीटें हैं, एससी के लिए 222 है, एसटी के लिए 109 है, ओबीसी के लिए तीन सौ अंठानवे है, ईडब्ल्यूएस के लिए 155 है, स्पोर्ट्स के लिए भाई आपकी मान लो 74 हो गई, ठीक है, फिर बाकी 74, 74, 74 फॉरेन स्टूडेंट, कश्मीरी माइग्रेंट और बाकी, ठीक है भाई, कोई दिक्कत परेशानी किसी को भी, बहुत बढ़िया। इसके बाद ये तो हो गई सारी की सारी किसकी बात, सीट मैट्रिक्स की। अब BA programme simple seat matrix की अगर हम बात करें। <clears throat> ठीक है, तो भाई यहां पर 2021-22 के लिए ये बीए सिंपल प्रोग्राम के लिए मैट्रिक्स था। कैटेगरी ए जिन्होंने ली हुई है, जिसमें डिसिप्लिन कॉम्बिनेशन जो क्या होना था सीयूईटी के हिसाब से Sanskrit plus any other discipline subject from list one, इसमें टोटल 11 सीट्स थी, जिसमें अनरिजर्व ओबीसी, एससी, एसटीज और ईडब्ल्यूएस के लिए ये कोटा रखा था, तीन तीन दो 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 एक दो। ठीक है, कैटेगरी बी वाले जिसमें हिंदी था और एक और आपने आ, लिस्ट वन से सब्जेक्ट लिया हुआ था, तो उसमें भी ग्यारह है, ये सारे के सारे ग्यारह हैं। कहाँ तक है? Category A B C D E. ठीक है, एफ के लिए, एफ के लिए जो है कैटेगरी एफ, उसमें किसी दो डिसिप्लिन लेने थे आपको लिस्ट दो से, जिसमें तिरसठ सीटें हैं। तिरसठ सीटें हैं तो जनरल के लिए तीस, ओबीसी के लिए सत्रह, एससी के लिए आठ, एसटी के लिए चार और ईडब्ल्यूएस के लिए चार, ऐसी सीट आपकी मैट्रिक्स थी ये 2021-22 के प्रोग्राम के लिए। तो टोटल अगर हम बात कर लें भाई साहब तो 118 सीटें किसके लिए थी टोटल, ये बीए प्रोग्राम की थी, जिसमें 45 सीटें जनरल के लिए, बत्तीस ओबीसी के लिए, एससी के लिए अठारह, नौ हो गई एसटी के लिए और ईडब्ल्यूएस के लिए चौदह सीटें। इस प्रकार से टोटल 118 सीटें ये बीए प्रोग्राम 2021-22 के लिए सीट मैट्रिक्स आपने देखा। लिस्ट ए में आप देखें तो भाई ये ये सब्जेक्ट से जो आपको चूज करने थे और लिस्ट टू में ये सब्जेक्ट से तो आपको देख लिया होगा। जैसे लिस्ट वन में English, Hindi, Sanskrit, political science, economics, mathematics, computer science और हिस्ट्री, ये इसमें एक कोई सब्जेक्ट और बाकी इनमें से कोई एक सब्जेक्ट होना चाहिए था अलग अलग प्रोग्राम के लिए। और लिस्ट टू से हिस्ट्री, पॉलिटिकल साइंस और इकोनॉमिक्स, तो इनमें से कोई आप सब्जेक्ट चुन रहे हैं उसके हिसाब से ये कॉम्बिनेशन बन रहा था category A B C D E F का, है ना, जो हमने देखा है। ठीक है भाई, कोई दिक्कत परेशानी तो आपको कोई समस्या यहाँ पे नहीं होनी चाहिए। नेक्स्ट हम बात कर रहे हैं Fees स्ट्रक्चर की, क्योंकि यार हमने Admission ले लिया लेकिन एक समस्या तो रहती है, Fees कितनी है, क्या है, कैसा है, हमें पता रहे कि थोड़ा बहुत क्या कैसा हो रहा है। Fees में ज़्यादा चेंजेस नहीं आते, थोड़े बहुत चेंजेस ही आते हैं, तो इसको प्लीज़ एक बार और क्रॉस चेक क्रॉस वेरीफाई अपने हिसाब से कर लीजिएगा। आर्ट्स कोर्सेज अगर आप करना चाह रहे हैं, बैचलर ऑफ आर्ट्स वाले बी ए प्रोग्राम्स, तो इसकी Fees जो है तेरह आठ सौ दस है। ठीक है भाई, अगर कॉमर्स के आप कोर्सेज करना चाह रहे हैं तो उसके लिए Fees जो है पंद्रह हजार दस रुपए है। इसके अलावा साइंसेस के प्रोग्राम जो आप करना चाह रहे हैं, बीएससी बैचलर ऑफ साइंस हो गया, ठीक है, सोलह एक सौ दस ये आपकी Fees होने वाली है। और पीजी कोर्सेज के लिए, ये तो सारे के सारे यूजी कोर्सेज थे, ठीक है, सो यूजी कोर्सेज में तो ये Fees थी। पीजी कोर्सेज के लिए जिसमें एमए और एमकॉम कराया जाता है, हमने देखा ही था, ठीक है, उसके लिए Fees जो है वो तेरह आठ सौ छियालीस है। ये सिंगल ईयर फी है, याद रखिएगा, पर ईयर के हिसाब से, ठीक है। सो ये Fees है और एक बार प्लीज इसको क्रॉस वेरीफाई कर लीजिएगा ताकि आपको कोई अगर स्ट्रक्चर में चेंज हुआ हो तो आपको पूरी जानकारी हो जाए। हॉस्टल फैसिलिटी बहुत इंपॉर्टेंट है, क्या है कैसा है, क्योंकि दिल्ली जाके पढ़ना है, जो दिल्ली वाले हैं उन्हें तो कोई समस्या नहीं है, लेकिन बाहर से जो बच्चे जा रहे हैं उनके लिए क्या कैसी फैसिलिटी है। तो हॉस्टल फैसिलिटी की बात करें तो यहाँ पर <clears throat> हॉस्टल फैसिलिटी नहीं है, याद रखिएगा, ठीक है, साफ सुथरे तौर पर बता दें आपको, हॉस्टल की फैसिलिटी ना आ, आ, आ। लेकिन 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 आसपास आप देखेंगे तो पीजी मिल जाएंगे, फ्लैट्स मिल जाएंगे आसपास कॉलेज के, ठीक है। सो कोई समस्या रहती नहीं है, जो पाँच हजार रुपये से लेके फिर जितना आप चाहें मिल जाता है पीजी और फ्लैट, ठीक है, जैसी जैसी आपकी व्यवस्था है उस हिसाब से। हॉस्टल के अलावा फैसिलिटीज में और देखें तो यहाँ पर लाइब्रेरी फैसिलिटी है, कॉलेज में बिल्कुल होनी चाहिए, हर कॉलेज में ये फैसिलिटी पाई जाती है, जिसमें नहीं पाई जाती उसको कॉलेज कहना मुश्किल है, क्योंकि भाई बच्चे के लिए पढ़ा रहे हो आप तो पढ़ाने के लिए बुक्स की अवेलेबिलिटी बहुत सारी होनी चाहिए जो लाइब्रेरी से मिल पाती है। तो वो वास्ट कलेक्शन, लगभग एक लाख दस हजार से ज़्यादा बुक्स हैं यहाँ पर, है ना, जनरल से यहाँ पर सब्सक्राइब चालीस जनरल सब्सक्राइब करे हुए हैं, सत्ताईस पॉपुलर मैगजीन्स भी आती हैं, बीस न्यूज़पेपर भी यहाँ पर आपको मिल जाएंगे, सारे न्यूज़पेपर मोस्ट मोस्ट वाले वो भी आ जाते हैं। फिर भैया कंप्यूटराइज्ड तो है ही, और यहाँ पर इन्फ्लिबिनेट एनालिस्ट डेटाबेस से इसको क्या है सब्सक्राइब किया हुआ है, तो भी बहुत सारी चीजें आपको वहां पर मिल जाती है। एटीरियम, एट्रियम में मतलब बात कर लें तो यहाँ पर क्या कर सकते हैं, ये एट्रियम देख पा रहे होंगे आप, है ना। तो यहाँ देखो भाई <clears throat> प्लेज और म्यूजिकल रिहर्सल्स के लिए, एजुकेशनल एक्टिविटीज के लिए, प्रैक्टिस सेशन के लिए और ऑन बोर्ड गेम्स के लिए भी यहाँ पर ये सारी की सारी व्यवस्थाएं करी हुई है। कितना अच्छा ये आर्ट्रियम है, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट हम बात करेंगे कैफेटेरिया की। भाई बच्चे पढ़ने के साथ साथ खाने पीने की भी व्यवस्था है तो होनी चाहिए, पहले पेट पूजा फिर कोई काम दूजा। तो कैफेटेरिया की व्यवस्था है भैया, ये आपका कैफेटेरिया दिख रहा है जो मुझे बहुत अच्छा तो नहीं लग रहा, लेकिन हाँ व्यवस्थाएं तो होंगी यार, है ना, खाने पीने की सिंपल। तो देखेंगे यार, तो यहाँ पर मैन पावर्ड की बात करें तो पर्याप्त है इस कैफेटेरिया में। हाइजेनिक केटरिंग यहाँ पर प्रोवाइड की जाती है, प्यूरिफाइड ड्रिंकिंग वाटर मिल जाता है और वेल इक्विप्ड और मॉडर्नाइज्ड कुकिंग अप्लायंसेस के साथ आपको यहाँ पर फैसिलिटी है, खाने पीने की उत्तम व्यवस्था मिल जाती है इस कॉलेज में। कैंपस की बात करें तो अगर डिफरेंशियली एबल्ड बच्चे हैं इन केस, क्योंकि बीडब्ल्यूडी कैटेगरी के भी बच्चों को हम एडमिशन तो ले रहे हैं, तो उनके लिए क्या व्यवस्था है, तो भैया यहाँ पर रैम्प्स बनाए हुए हैं, साथ ही साथ वॉशरूम्स उस हिसाब से डिजाइन करी हुई है और जो भी एसेंशियल फैसिलिटीज हैं वो सारी की सारी मीट करती हैं उन सारे रिक्वायरमेंट को जो किसके लिए होनी चाहिए, डिफरेंशियली एबल्ड बच्चों के लिए होनी चाहिए। तो वहां पर आप एडमिशन ले सकते हैं अगर आप पीडब्ल्यूडी कैटेगरी से भी बिलोंग करते हैं तो। Girls common room, boys common rooms, ये देख पा रहे होंगे आप पिक्चर में। तो ये कॉमन रूम्स हैं, दोनों के अलग अलग हैं यहाँ पे, ताकि कोई समस्या परेशानी ना हो। लेबोरेटरीज तो अलग अलग हैं, कंप्यूटर लेबोरेटरीज है, केमिकल लेबोरेटरीज आपको यहाँ पर मिल जाती है। मेडिकल फैसिलिटी की अगर बात करें तो मेडिकल फैसिलिटी के हिसाब से यहाँ पर ये देख पा रहे होंगे आप, ये मेडिकल रूम है इनका, ठीक है। इसमें भैया कोई भी बीमार व्यक्ति को क्या किया जाता है, मेडिकल इक्विपमेंट के साथ की व्यवस्थाएं हैं। ब्लड प्रेशर मशीन है, ग्लूकोमीटर है, nebuliser, oxygen cylinder, glucose drip वगैरह। ये बेसिक है जिसको हम बोलते हैं ना प्राथमिक उपचार, है ना, प्राथमिकी फर्स्ट एड, है ना। सो वो प्राथमिकी की सारी सुविधाएं आपको यहाँ पर मिल जाती हैं कॉलेज के अंदर ही। और बाकी कोई अगर ऐसा केस हो थोड़ा सा ज़्यादा इमरजेंसी वाला तो नियरेस्ट हॉस्पिटल की सारी व्यवस्था वहाँ पर की हुई है, नंबर से लेके हर चीज़, ठीक है। सेमिनार रूम की बात करें भाई साहब तो यहाँ पर अवेलेबल है। स्पोर्ट्स फैसिलिटी की बात करें तो बहुत सारे खेल के लिए, स्पोर्ट्स के लिए यहाँ पर ये फैसिलिटीज आप देख पा रहे होंगे, चाहे क्रिकेट की बात करें, कबड्डी की बात करें, स्विमिंग पूल है, ठीक है, वेट लिफ्टिंग हो गया, athletics, football, kho kho, table tennis हो गई, wrestling, badminton, gymnastic, basketball, handball, shooting, taekwondo, boxing, tennis, judo, chess, volleyball, सारी की सारी तमाम फैसिलिटी इंडोर आउटडोर गेम्स की यहाँ पर स्पोर्ट्स की आपको मिल जाती है। कोई दिक्कत परेशानी तो स्पोर्ट्स फैसिलिटी, कैफेटेरिया सारी तो हो गई। अब बात कर लेते हैं काउंसलिंग की। तो स्टूडेंट काउंसलिंग के लिए यहाँ पर बात करें तो बहुत सारी वर्कशॉप यहाँ पर प्रोवाइड करी जाती है उनके करियर से रिलेटेड, जो कि एक्सपर्ट्स लेते हैं, स्पेशलिस्ट लेते हैं और भैया जो आपको अच्छे से गाइड कर पाए, ऐसी व्यवस्था यहाँ पर करी हुई है। इसके अलावा ऑर्गेनाइजेशंस की बात करें तो बहुत सारे मेंटल इश्यूज को लेके भी यहाँ पर ऑर्गेनाइज की जाती हैं सारी <clears throat> वर्कशॉप्स वगैरह, ताकि बच्चे जो हैं मेंटली प्रेशर में हैं अगर तो वो रिलीज किया जा सके, ठीक है। उनके करियर प्लानिंग से लेके हर चीज़ के लिए यहाँ पर काउंसलिंग बच्चों को मुहैया कराई जाती है। Placements रिकॉर्ड बहुत इंपॉर्टेंट, हमने पढ़ लिया, पढ़ने के बाद क्या कैसा Placement होता है कॉलेज में, नहीं होता है, क्या कैसी व्यवस्थाएं हैं, लास्ट रिकॉर्ड्स क्या है, ये जरूरी है। तो भाई प्लेसमेंट्स की बात करें तो यहाँ लास्ट ईयर की बात करें 2021 में, 2021 सेशन की बात करें तो कुल मिला के 145 से ज्यादा ऑफर बच्चों को दिए गए थे, जिसमें 30 से ज्यादा रिक्रूटर्स आए थे। कंपनीज की बात कर रहे हैं, टॉप रिक्रूटर्स की। एवरेज पैकेज जो गया था 5.717 एलपीए का यहां पर गया था। हाईएस्ट पैकेज 10 एलपीए का था, <clears throat> 10 लाख प्रति वर्ष का सालाना। और जो मीडियम पैकेज है वो 5 एलपीए का था, तो कहीं से खराब नहीं है। 5 लाख रुपए अगर यूजी कोर्सेज में आपको मिल रहा है आ, पैकेज तो खराब मुझे नहीं लगता कहीं से, है ना। तो अच्छी खासी यहाँ पर Placement रिकॉर्ड है, ठीक है। अगर स्ट्रीम वाइज देखें यहाँ पर Placement की, तो स्ट्रीम कौन सी क्या है, आर्ट्स अगर ले रहे हैं, मतलब बैचलर ऑफ आर्ट्स आप कर रहे थे बीए प्रोग्राम में 28.8% Placement है। कॉमर्स में 42.4% Placement है, साथ ही साथ साइंस फील्ड में भी 28.8% यहाँ पर Placement. तो कॉमर्स फील्ड में थोड़े से ज़्यादा प्लेसमेंट्स हैं, याद रखिएगा, हालांकि सी ज़्यादा है, ठीक है। इंडस्ट्री बाय ब्रेक की बात करें, इंडस्ट्रीज क्या कैसा रहा है, कहाँ कौन सी इंडस्ट्रीज में ज़्यादा Placement हुए हैं, तो भैया सेल्स और बिजनेस डेवलपमेंट सबसे ज़्यादा यहाँ पर Placement यहीं से गए हैं 48 परसेंट। ऑडिट एंड फाइनेंस की बात करें तो भाई 28 परसेंट, एच आर रिक्रूटर्स 7 परसेंट गए हैं, अदर 17 परसेंट रिक्रूटमेंट आपके इन फील्ड्स में हुए। तो यार ठीक ठाक है जो भी आपकी फील्ड है, जैसे कॉमर्स के लिए ऑडिट एंड फाइनेंस हो गया है ना, बिजनेस डेवलपमेंट सेल्स के लिए भी आपका कॉमर्स और आर्ट साइड के बच्चे चले जाते हैं, साइंस वाले भी इंक्लूडिंग है इसमें। एचआर के लिए भाई आपके कॉमर्स वाले या फिर जो एचआर मैनेजमेंट और बाकी चीज़ें देख रहे हैं, अदर्स में सारे के सारे रखे हुए हैं। तो ये अच्छे खासे ठीक ठाक बोल सकते हैं, बहुत ख़राब तो नहीं है यहाँ पे, ठीक है। रिक्रूटर्स बहुत इंपॉर्टेंट है, कौन कौन से आए तो भाई टॉप रिक्रूटर्स में केपी मॉर्गन हो गया आपका, डिकैथलॉन हो गया, Byju's, Yamaha, Wipro, ICICI, EY, Class Plus, Deloitte, LT, Larsen and Toubro, LNT, ठीक है, टेक महिंद्रा, ये सारे के सारे इनके टॉप रिक्रूटर्स रहे हैं सनातन धर्म कॉलेज के। तो भाई मुझे नहीं लगता कहीं से यहाँ समस्या है, परेशानी है। अगर आप देखना चाह रहे हैं इस कॉलेज के बारे में और कॉलेज को लेना चाह रहे हैं तो मुझे अभी तक कमी नहीं दिखी। बहुत ही ऐसा नहीं बोल सकते कि हम फर्स्ट प्रेफरेंस ही रखें, लेकिन हाँ इसको भी हम कहीं नीचे नहीं रख सकते। सोसाइटीज़ की बात कर लें यहाँ पे, तो सोसाइटीज़ में कल्चरल सोसाइटीज़, ड्रामेटिक सोसाइटीज़ हो गई, ठीक है, जिसका नाम क्या है, रंगयान। <clears throat> इसके अलावा अंबेडकर सर्किल स्टडी सर्किल है, इंग्लिश डिबेटिंग हो गया, गांधी स्टडी सर्किल हो गया, एनसीसी, एनएसएस, ये तमाम प्रकार की अलग अलग सोसाइटीज़ हैं जो बच्चों को मुहैया कराई जाती हैं। Arts and craft society, pics election हो गया, द फोटोग्राफी सोसाइटी है इसको बोलते हैं, एनेक्टस हो गया, film appreciation, eco club society, garden garden committees हो गई, वुमेन डेवलपमेंट सेल्स है, पॉपुलर लेक्चर सीरीज मिल जाएगी आपको, skill development and entrepreneurship cell भी है, साथ ही साथ फाइनेंस एंड इन्वेस्टमेंट सेल है, इक्वल अपॉर्चुनिटी सेल है। तो यार ये तमाम ऐसी सोसाइटीज़ हैं जो बच्चों को कहीं ना कहीं चहुमुखी विकास जिसको बोलते हैं ना, ओवरऑल डेवलपमेंट के लिए हर प्रकार से यहाँ सोसाइटीज़ आपको क्या कर रही हैं, सपोर्ट करती हैं। अलमनाई क्या नेटवर्क है, देखो यार अच्छे अच्छे कॉलेजेस का बहुत ही तगड़ा अलमनाई नेटवर्क होता है, जिससे आगे के लिए भी रिक्रूटर्स हो गए, बच्चों की फैसिलिटीज़ हो गई, नए नए लेक्चर्स के लिए स्पेशलिस्ट हो गए, बड़े बड़े लोग हो गए, तो वही तो आपको गाइड करेंगे, काउंसिल करेंगे। तो अलमनाई में आप देखेंगे तो भैया ये भाई साहब इनको कौन कौन नहीं जानता, मतलब मैं तो जानता हूँ पर्सनली, मुझे लगता है आप भी जानते होंगे, राजकुमार राव साहब हैं, बहुत ही फेमस एक्टर हैं, इनकी बहुत सारी अच्छी अच्छी फिल्म्स आई हैं, और ठुकरा के मेरा प्यार मेरा इंतकाम देखेगी, ये तो सबको ही पता होगा, ये महोदय यही थे, है ना। हाँ बहुत बढ़िया, तो ये राजकुमार राव है। इसके अलावा <clears throat> प्रोफेसर मूलचंद्र शर्मा जी, जसप्रीत जैस, है ना, रुश्दी राय, हिम्मत सिंह नेगी, ये ऐसे बड़े बड़े तमाम अलमनाई यहाँ से पढ़ के अच्छे अच्छे अपनी फील्ड में सर्वश्रेष्ठ होके पहुंचे। अदर फैसिलिटीज में देखें तो भैया यहाँ पर एंटी रैगिंग कमेटी तो है ही भैया, रैगिंग वैगिंग तो हर कॉलेज में हर यूनिवर्सिटी में साफ तौर पर जीरो टॉलरेंस पॉलिसी के तहत बैन कर दी गई है। अगर पकड़े जाते हैं तो आपको रस्टिकेट कर दिया जाता है। स्टूडेंट यूनियंस हैं, ग्रीवियंस रिएड्रेसल है, इसके अलावा इंटरनल कंप्लेंट्स कमेटी भी है। तो सारी की सारी तमाम फैसिलिटीज़ मुझे लगता है आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे इस कॉलेज में। रिव्यूज़ बच्चों के द्वारा क्या क्या दिए गए हैं ये देख लेते हैं। तो आप देख पा रहे होंगे नेगेटिव कमेंट या रिव्यूज़ बहुत कम आपको मिलेंगे, ना के बराबर मिलेंगे। बच्चे बड़ी तारीफ कर रहे हैं, ग्रेट कैंपस लाइफ हो गया, सपोर्टिव फैकल्टीज हैं, amazing experience, good college with ten N I R F ranking. हालांकि ये अभी ये 2021 की है, <laughs> 22 में बढ़ गई है। Good placement opportunities, globe good college for study, ठीक है। सो हर प्रकार से अच्छे अच्छे रिव्यूज़ बच्चों ने दिए हुए हैं। तो भाई साहब मुझे नहीं लगता कि इस कॉलेज में जाने में कोई समस्या है, परेशानी है। और ये बात रही थी किसकी, Atma Ram Sanatan Dharma College जो delhi university से संबंधित है। तो सारी की सारी हमने बातें कर ली उनके कॉलेजेस की, Fees स्ट्रक्चर की, Placements की, फैसिलिटीज़ की। अब भी अगर कुछ डाउट्स आपके दिमाग में बचे हैं तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा ताकि उनको हम रिजॉल्व कर पाएँ और बेहतर अपॉर्चुनिटी आपको एजुकेशन की दिला पाए। और अगले वीडियो में अगली जानकारी के साथ मिलेंगे, तब तक आपको दोस्तों में इसको शेयर जरूर करना है और चैनल को सब्सक्राइब करना है ताकि सीयूईटी की हर जानकारी आपको यही चैनल पर मिल जाए। तब तक के लिए जय हिंद।
I hope you like this video. For more such videos, keep watching our channel.
And do not forget to like, share and subscribe.